तो इस एपिसोड की शुरुआत होती है हमारे मेकटर से, जो फॉक्स के साथ ना अपने केव में आता है, जिस केव के अंदर इसके पूरा क्लैन यहाँ पे रहती है। और क्लैन रहती नहीं है, बल्कि क्लैन अंदर सील यहाँ पर है। तो जैसे वो अंदर जाता है तो अंदर से सारे डेमोन कहते हैं कि ओ शिट यार, किसकी हिम्मत हो गई जो हमारे एरिया में आ गया। हमारा मेकटा भी कहता रहे मैं हूँ यंग मास्टर, आपके लिए खाना लेकर आया हूँ। और सब भी कहता रहे यंग मास्टर आप आए हो क्या, वो खाना लेकर आए हो क्या, जल्दी से लाओ। हमारा मेकटर भी बताता है ये लोग देखने से भले कमीने और हरामी लग रहे होंगे, लेकिन ये सब के सब भाई मेरे अंकल और मेरे सीनियर यहाँ पे लगेंगे। तभी बाप भी कहता मेरे बेटे तीन घंटे बाद मुलाकात हो रही है, लगता भूल गया अपने बेटे को। तो हमारा मेन कटा भी कहता नहीं यार मैं खाना लाने गया था, फिर पका भी रहा था, उसमें टाइम लग गया। वो भी कहता ना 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 ना, खाना पकाने में इतना टाइम नहीं लगता, तू बस बाहर गया था, मस्ती करने के लिए गया था, कहीं ऐसा तो नहीं है बाहर किसी लड़की को ढूंढ के उसके साथ मज़े करने में बिजी हो गया। ये भी कहता ना ना मैं तो कभी माउंटेन के बाहर भी नहीं गया, माउंटेन के बाहर भी जाऊँगा ना तो भी आप लोग को कभी भूलूंगा नहीं। बाप कहता माउंटेन के बाहर जाने के बारे में बोलना भी मत। हमारा मेन कैरेक्टर कहता मगर क्यों? ये भी कहता है क्योंकि राइटियस राइटियस लोग बस नाम के राइटियस यहाँ पर है, लेकिन वो लोग अंदर ही अंदर कमीने यहाँ पर है। बीस हज़ार साल हो चुके हैं, मैं यहाँ पे सील हूँ, लेकिन मैं लिख के बोलता हूँ इन बीस हज़ार सालों के अंदर वो राइटियस लोग सुधरे नहीं होंगे, आज भी सबको परेशान यहाँ पे करते होंगे। इसके लिए कुछ भी हो जाए तो कभी भी बाहर यहाँ पे मत जाना, वरना तू मर जाएगा। हमारा मेन कैरेक्टर भी कहता है I am sorry dad, लेकिन भाई बीस हज़ार साल हो गए, अब सेम बातें मुझे बोले जा रहे हो। एपिसोड वन के अंदर मैंने बोला था हमारे मेन कैरेक्टर का बीस साल हो गया, बीस साल नहीं था वो बीस हज़ार साल है, यानी ये दुनिया में आने के बाद ना बीस हज़ार साल यहाँ पे गुजर चुका है। बाप भी कहता हाँ तो ये भी कहता है तो क्या यार मुझे जाना है, मुझे इस माउंटेन में नहीं रहना, अब मुझे बाहर जाना है। तो बाकी सब भी समझाते भाई तू समझने की कोशिश कर, बीस हज़ार सालों से तू अभी बॉडी रिफाइनिंग लेवल पे ही अटका पड़ा है, वैसे में तू बाहर गया तो भाई तेरी खैर यहाँ पे नहीं है। तभी जो फोक्स है ना वो भी कहती हमारी मुलाकात हुई थी एक राइटियस कल्टीवेटर के साथ। ये लोग कहते तो उसने कहीं तुमको मारा तो नहीं ना? ये भी कहते नहीं यार इन्होंने एक ही अटैक में उसको मार दिया। तो बाप भी लाइक एक सेकंड, सच्ची में एक राइटियस कल्टीवेटर जिसको मेरे बेटे ने एक ही अटैक में मार डाला, मेरा बेटा इतना स्ट्रॉन्ग है क्या? सुन मेरी बात, यार तेरे पास कोई स्पिरिचुअल रूट भी नहीं है, हाँ और सामने जो आदमी है वो नॉनसेंस सोल लेवल का था, ऐसे कैसे तू हरा देगा? और बाहर यहाँ पे गया तो बाहर तो लोगों को कैसे हराएगा? हमारा मेन कैरेक्टर भी कहता I don't know, लेकिन यार मुझे यहाँ पे नहीं रहना, यहाँ पे रहते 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 मुझे बहुत ज़्यादा बेकार यहाँ पे लग रहा है, मैं जाऊँगा बाहर, स्ट्रॉन्ग बनूंगा, वापस आऊँगा और आप लोग को आज़ाद यहाँ पे करके रहूँगा। तो सामने से बाप बाकियों को गुस्सा दिलाता है कि अरे यार ये ऐसी बात उनको कौन सिखाता है? वो लोग कहते हैं मैंने तो नहीं सिखाया। बाप सामने से समझाता सुन यार मत जा। ये भी कहते यार बीस हज़ार साल हो गए, आप लोग सील अंदर यहाँ पर हो, यार मैं इकलौता यहाँ पर हूँ जो बाहर यहाँ पर हूँ, तो भाई मैं चाहता हूँ स्ट्रॉन्ग बनूँ, आप लोग को बचाऊँ, आप लोगों ने मुझे इतनी प्रोटेक्शन यहाँ पे दी, मेरी बारी आ चुकी है प्रोटेक्शन यहाँ पे देने की। तभी फॉक्स भी आती है और कहते सुनो मेरी बात यार, बेचारा कल्टीवेटर ये नहीं है क्योंकि उसके पास स्पिरिचुअल रूट ही नहीं है, तो अंदर से डेमोनिक ऑरा महसूस ही नहीं होता। जब डेमोनिक ऑरा महसूस ही नहीं होगा लोग इसको एक मामूली इंसान यहाँ पे समझेंगे, डेमोन तो कोई समझेगा ही नहीं। बाकी सभी कहता है यहाँ तुमने सही बोला, बाप भी कहता लेकिन तो भी बाई चांस मान लो कभी इसने अपना लेवल अप किया या इस फ्यूचर उठाया तो डेमोनिक और आएगा ना, तो इसके लिए भाई मैं इसको नहीं भेज सकता। हमारा मेन कट्टा भी कहता भाईजान सॉरी, लेकिन मैंने मान लिया है, अब मैं जाके रहूँगा, तो जाने को तैयार था। तभी बाप कहता रुको, ये जो टोकन है ना, ये टोकन लेके जाओ, ये टोकन है ना काम तुम्हारे आएगा शून टीएन अकेडमी में। तो हम ये भी कहते हैं एक सेकंड, शून टीएन अकेडमी भाई राइटियस कल्टीवेटर का ये सबसे बड़ी अकेडमी मानी जाती है और ऐसा कहा जाता है अकेडमी ज्वाइन करते ही तुम गोल्डन गोल्ड लेवल पे चले आओगे, सच्ची में तुम यहीं पे जाना चाहोगे। फॉक्स भी कहती हो तो वो कल्टीवेटर लोग का सबसे बड़ी अकेडमी है और तो भी आप भेजना चाहते हो, वो आपको आइडिया भी है ना सबसे डेंजरस एरिया हो सकता है। बाप भी कहता है the most dangerous area is the most safest area, वही सही एरिया है, तुम जाओ। हमारा मेन कट्टा भी कहता चलो जब आपने बोली दिया है ना तो मैं पक्का यहाँ पे जाऊँगा, तो अपना सारा सामान पैक कर लेता है जो कुछ ज़्यादा ही था। फॉक्स भी कहती बाप अरे यार कितना ज़्यादा ही सामान यहाँ पर है। सामने से फिर है ना ये भी पूछती है बाप से, सुनो मेरी बात, हियर हम जा रहे हैं। वो भी कहती है तुम जा सकती हो और मुझे मालूम है <laughs> तुम कोई ऐसी वैसी लड़की यहाँ पे नहीं हो, तुम हो, तुम हो नाइन टेल एम्पेरर लेवल की डेमोन फॉक्स, तो प्रोटेक्शन करना उसकी, तो समझ ही रहे हो क्या, ये भी कोई छोटी मोटी नहीं है, बहुत ही बड़ी है। ये भी कहती है समझ गई, उनके साथ ही रहूँगी, उनकी प्रोटेक्शन करूँगी, लेकिन एक बात समझ नहीं आता, जब हम लोग चल जाएंगे आपको खाना लाके कौन देगा? तो सबका रिएक्शन ऐसा हो जाता है। वो लोग कहता भाई खाना नहीं मिलेगा, इसको खा लो। बाप कहता रुको सालो मुझे भूखा मत मार देना, मेरे को भी थोड़ा सा यहाँ पे दो। तो बेटी भी कहती है ओके ठीक है जाइए बाद में मिलेंगे। बाप कहता रुको ना, ये भी कहती है आप नहीं रुकने वाली, खाना नहीं है और, और नहीं देने वाली। वो भी कहता है खाना नहीं यार, सुनो मेरे बेटे के बॉडी में बहुत सारी पावर है, जो अभी अवेकन यहाँ पे नहीं हुआ है वो अवेकन होगा, जो अवेकन होगा ना संभाल लेना। ये भी कहती है संभाल लूँगी। अब आते शूंटियन अकेडमी की ओर, ढेर सारे बंदे एडमिशन लेने आए थे। हमारा मेन कट्टा भी वहीं पे था, बहुत ज़्यादा नर्वस यहाँ पे था कि मम्मी रे कहीं मैं एक्सपोज ना हो जाऊँ, एक्सपोज हो गया तो मेरी बैंड बज जाएगी। जो टेस्ट लेने वाला ना वो भी कहता सुनो तुम्हारे पास जो एडमिशन टोकन है ना, टोकन लेकर इसके मुंह में डालो तो ऑटोमेटिक पता चल जाएगा तुम डेमोनिक कल्टीवेटर हो ये रियल आदमी हो। सुन तू, हाँ सबसे पहले तू यहाँ पर आ। तो एक लड़का आगे आता है, टोकन डालता है नॉर्मल, तो आदमी भी कहता है चलो भाई तू तो नॉर्मल यहाँ पर है, जा तू अंदर जा। फिर हमारे मेन कट्टर की बारी आने वाली थी, उसको बहुत ज़्यादा डर लग रहा है, मम्मी रे मम्मी रे मम्मी रे मम्मी रे <laughs> मैं क्या करूँ। उससे पहले एक आदमी था जो एक्सपोज हो जाता है क्योंकि वो एक डेमोनिक कल्टीवेटर था, तो बोला भी जाता है डेमोनिक कल्टीवेटर आ गया, मारो इसे। पब्लिक भी कहते वाह यार क्या स्टोन यहाँ पर है, भाई डेमोनिक कल्टीवेटर को एक्सपोज कर दिया। हमारा मेन कटर देखो यार कितना डर जाता है कि मम्मी रे मैं भी एक्सपोज हो जाऊंगा। बाद में हमारे मेन कटर की बारी आती कि चल बेटे तू आ जा। तो हमारे मेन कटर को डर लग रहा था, वो आगे आ ही नहीं रहा था। तो सामने वाला भी कहता साले तू आता है या फिर नहीं आता है, मुझे तो शक हो रहा है, तो सच्ची में डेमोन यहाँ पर है, जल्दी से टोकन यहाँ पे डाल। हमारे मेन कटर को जो टोकन बाप ने दिया था ना वो ले लेता है, लेकिन डर यहाँ पे लग रहा था कि राम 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 पूरा काँप रहा है, और इतना काँप रहा है ना कि लिटरली ज़मीन भी काँपने लग जाती है। हमारा मेन कटर टोकन डालता है और नॉर्मल कुछ भी अजीब नहीं था। तो ये भी कहता है अरे यार कुछ भी अजीब नहीं है, जा सकते हो। लेकिन क्या बाद में वो रिएक्शन देता है और हमारे मेन कटर का हाथ जोर से काट लेता है। हाँ तो जो डिमोनिक कल्टीवेटर है उसका हाथ यहाँ पे काट लिया जाएगा।
हमारा मेन कैरेक्टर अपना हाथ आज आजा मतलब निकालता है तो मुंडी टूट जाता है स्टैचू का। आदमी भी कहता है तूने तोड़ दिया। ये भी कहता है सॉरी गलती से टूट गया, रुको यार फेविकॉल क्या चिपका देता हूँ। वो भी कहता है फेविकॉल के मतलब भाड़ में जाए, अबे तू साले डेमोनिक कल्टीवेटर है भाई पकड़ लो इसे। तो वो भी कहता नहीं अबे नहीं मेरा टोकन तो नॉर्मल है ना, मैं डेमोनिक कल्टीवेटर कैसे हूँ। वो भी कहता है टोकन नॉर्मल है लेकिन तेरे अंदर पक्का डेमोनिक पावर है, तभी तो भाई तभी तो स्टैचू ने रिएक्शन दिया। हमारा मेन कैरेक्टर भी लग गया यार अब मेरा कुछ नहीं हो सकता। अपनी फॉक्स आ जाती है और कहती है अरे यार तुमको समझ यहाँ पे नहीं आता क्या, जब उसका टोकन यहाँ पे नॉर्मल है तो सामने से क्यों तुम उसको पकड़ यहाँ पे रहे हो। तो ये लोग कहते हैं एक सेकंड तू कौन है, तू तो कोई फॉक्स यहाँ पे लगती है, ओ तू पक्का मॉन्स्टर क्लैन की मेंबर है। हाँ तो फॉक्स डेमो नहीं थी बल्कि एक मॉन्स्टर यहाँ पे थी और मॉन्स्टर इंसान के बीच में जमती है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। वो भी कहते सुनो या मैं एक मॉन्स्टर यहाँ पर हूँ और मैं इनकी गार्डियन यहाँ पर हूँ, कोई दिक्कत है क्या। ये लोग कहते हैं गार्डियन, एक इंसान का गार्डियन, एक मॉन्स्टर, ये तो तभी होता है जब वो लड़का या वो लड़की किसी इंपॉर्टेंट सेट का मेंबर हो। तो ये भी कहता है यस इंपॉर्टेंट सेट के मेंबर है मेरे यंग मास्टर, तुमको विश्वास नहीं होता वो टोकन देखो, जैसे टोकन देखते हैं ये लोग कहते हैं एक सेकंड ये टोकन, ये टोकन तो फॉक्स भी कहती है यस ये टोकन बिलोंग करता है आज से बीस हज़ार साल पहले the strongest set of all time जो सेट था नाम उसके यंग मास्टर था, वो पूरा सेट बर्बाद हो गया, डेमोनिक कल्टीवेटर ने बर्बाद कर दिया, लेकिन उसके यंग मास्टर जिंदा है और ये उसके यंग मास्टर है। तो ये मोटा भी कहता है क्या strongest set of all time, उसको डेमोनिक कल्टीवेटर ने विश्वास कर लिया, सुनने से विश्वास ही नहीं होता। बाकी सभी कहते हैं क्योंकि वो सेट सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट नहीं था, उसका नाम ही था strongest set of all time. ये लोग कहते हैं व्हाट, ये क्या बकवास है। ये भी कहते तुमने चेक कर लिया ना क्या ना भाई वो सेट को डेमोनिक कल्टीवेटर ने बर्बाद किया था, तो वो डेमोनिक और टोकन पे रह गया था, इसके लिए भाई समझे कि ना समझे। तो दूसरा बंदा भी कहता है यार यार सही बोला यार सही बोला, अगर ये वो सेट का मेंबर है ना तो इसके साथ हमें दुश्मनी नहीं मोड़नी चाहिए, आगे जाने का मौका दे देना चाहिए। वो भी कहता है या या बच्चे तू आगे जा सकता है। हमारा मेन कैरेक्टर भी कहता है शुक्रिया। फॉक्स भी कहती चलो और घबराओ मत यार, एकदम रिलैक्स हो जाओ, कोई दिक्कत नहीं होगा। हमारा मेन कैरेक्टर भी कहता है ओके। और ये चैप्टर यहीं पे ख़त्म हो जाता है। मिलते हैं अगले वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय।